नमस्कार मैं हूँ शिल्पितर पाठी और आप देख रहे हैं भारत एक सोच दोस्तों ऐसा पहली बार हो रहा है कि शुपाल यादम ने अपने बड़े भाई मुलैन सिंग यादो पर नाराजगी जाहिर की है शुपाल यादम ने एक बार फिर ये कह दिया है कि उचित समय आने वाला है और जल्द ही अपने अगले कदम काखुलासा करने वाले हैं अपनी 2022 बदानसबा चुनाव के लिए पूरी तरह से तैयारी कर चुके थे और शुपाल ने करेब 100 सीटों पर अपने उम्मीदवार भी तैय कर लिये थे लेकिन मुलायन सिंग ने शुपाल यादव को अखलेश का साथ देने के लिए कहा और अखलेश यादव को मुख्यमंत लिए रड़र भी तों का दरद उनके जबान पर आया कि अपने बड़े भाई मुलायन सिंग के कहने पर उन्होंने अपनी पार्टी को बान कर दी है लेकिन इसके बाद भी समाजवादी पार्टी ने उनने इस सरफ एक ही सीट दी जबकि दशकों तक मुलाम सिंग के साथ मिलकर जमीन पर मेहनत करके उन्होंने समाजवधी पार्टी को मजबूत किया है शिवपाल के पीज़पे में जाने की बात को लेकर शिवपाल यादव ने कहा कि जल्द ही उचित समय आने वाला है और शिवपाल ने अपनी ट्विटर पर एक नया पोस्टर लगाते हुए कहा हैं तयार हम दोस्तों यूपी की धुवधार राजनितिक खबरों के लिए भारत एक सोच को सब्सक्राइब जरूर करिए और बगल वाली घंटी जरूर दबाईए क्योंकि अगर आप एक बार नोटिफिकेशन बेल दबा देंगे तो आपको हमारे नए वीडियो की सूचना बिलकुल मुफ्त में मिल जाएगी और आप जब चाहे जानकारी से भरा वीडियो अपनी मर्जी के मुताबिक देख पाएंगे चलते हैं जै भीम जै भारत